हेलो बेकर्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। तो गाइस, आज मुझे मिल चुका है अर्जेंट वाला ऑर्डर और ये cake ना जो मेरे रेगुलर कस्टमर है वही बनवा रहे हैं। उनका थोड़ी देर पहले ही कॉल आ चुका था और उन्होंने बोला था कि ना एक cake आप बना दो। तो जो मेरे रेगुलर वीडियो देखते हैं उन्हें मैं बता दूँ कि ये ना पहले की वीडियो है, ओके। तो इसलिए मैं ये अर्जेंट में ऑर्डर कंप्लीट कर पाई थी। तो उन्हें एक घंटे के अंदर ये चाहिए था, तो मैंने कहा ठीक है मैं बना दूँगी। तो जल्दी जल्दी से मैंने स्पॉन्ज रेडी कर लिया और आधे घंटे से ना ऊपर हो चुके हैं। I think चालीस मिनट इस cake को बनते बनते लग चुका था और अभी भी ना मेरे पास ज़्यादा समय नहीं है, बीस मिनट में मुझे ये करना है कंप्लीट। तो देखिए जल्दी जल्दी से मैं इसे लेयरिंग वगैरह कर दूँगी। और मैंने ना यहाँ पे किचन टॉवल रख लिया है क्योंकि हड़बड़ी का जब समय होता है तो आप ऐसे रख सकते हैं। किचन टॉवल के ऊपर बेस रखने से ना बेस बिल्कुल भी इधर उधर दौड़ता नहीं है। तो जल्दी जल्दी इस असेंबल मैं कर रही हूँ इसे। और पाइनएप्पल फ्लेवर है तो पाइनएप्पल क्रश भी मैंने यहाँ ऐड कर दिया है। तो बेकर्स ये cake चाहिए था एक ख़ास पर्सन के लिए, तो मैं बताऊंगी बताऊंगी कस्टमर ने किस खास पर्सन के लिए ये cake बनवाया है, बट मैं लास्ट में बत, बताने वाली हूँ, ओके। तो ज़रूर लास्ट तक ये वीडियो देखिए, थोड़ा इंतज़ार करें। देखिए उन्होंने ना कुछ दिन पहले भी cake बनवाया था और अभी भी ना उनकी डिमांड थी कि उन्हें green color में cake चाहिए। तो आपको याद आ गया होगा एक ग्रीन cake उन्होंने बनवाया था, ओके, अपने किसी रिलेटिव के लिए, और ये वाला खुद चाहिए था उन्हें अपने खाने के लिए। तो <laughs> कस्टमर की ऐसी डिमांड आ जाती है और मेरे पास ना मतलब बिल्कुल समय नहीं था। तो मैं अभी सोच ही रही थी कि ना मैं ग्रीन में कौन सा क्या बनाऊँ डिज़ाइन, मुझे ना कुछ समझ नहीं आ रहा था। फिर भी मैंने सोचा जैसे तैसे चलो कंप्लीट मैं कर दूँगी, फ़िलहाल तो थोड़ी देर सेट होने के लिए भी तो रखना ज़रूरी है। तो अभी मैंने क्रम कोट करके ना cake ना तुरंत ही इसे फाइनल आइसिंग करना शुरू कर दिया। और देखिए मैंने क्या किया, green color डालना है ना तो क्रीम के साथ ही मैंने ड्रॉप्स कलर के इसी में डाल दी है, जेल कलर यूज़ किया है मैंने यहाँ पे। और बस इसी से ना cake ना मैं कवर करती जाऊँगी, मतलब यही क्रीम और <laughs> कलर को ना पूरा मिक्स कर दूँगी मैं cake के ऊपर ही दोस्तों। तो क्या ही कर सकते हैं, जब हड़बड़ी वाला ऑर्डर होता है ना तो हाथ जल्दी जल्दी चलाना पड़ता है, दिमाग भी चलाना पड़ता है, ताकि जल्दी जल्दी से वाला कोई सा जुगाड़ हम लगा सके। तो मेरे पास ना ऐसे ही मतलब काफ़ी इमरजेंसी वाले ऑर्डर आते हैं, तो अब मेरा ना बंद होने वाला है <laughs> क्योंकि ना जो भी ऑर्डर्स आते हैं इमरजेंसी वाले, एक घंटे वाले या सेम डे वाले आते हैं। तो अभी सब भी लोकल फ्रेंड्स से मैं बोलूँगी कि प्लीज़ एक दिन पहले मुझे ऑर्डर प्लेस करें।
सेम डे मैं ऑर्डर कंप्लीट नहीं कर पाऊँगी। ओके तो प्लीज़ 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 और मैं क्यों नहीं कर पाऊँगी ये जानने के लिए आप मेरा वीडियो देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे ना मैंने ये वाला थोड़ा सा फ्लावर्स बनाना स्टार्ट कर दिया था, बट ना ये ना मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। और दोस्तों क्या ही मैं बताऊँ, कस्टमर cake लेने आ चुके थे, मतलब ना उन्होंने एक घंटे का बोला था, बट ना थोड़ा पहले ही आ गए थे और अभी तक से भी ना पचास मिनट कंप्लीट हो चुके थे। क्योंकि देखिए बीच बीच में होता क्या है, जब ना हम काम करने बैठते हैं तो कभी या तो कॉल आ जाती है या कभी कोई आ जाते हैं ना, तो उसमें फिर समय ना थोड़ा सा इधर से उधर हो जाता है। ओके, तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, कॉल भी आ गया था, प्लस ना दरवाजे पे कोई आ गए थे, कुछ काम था तो तो बस इसी चक्कर में ना एक घंटा हो चुका था, हुआ भी नहीं था, कस्टमर पहले आ गए थे। हालांकि दस मिनट में फाइनल आइसिंग वगैरह हो जाता है, बट ना जब कोई आ गए हैं तो उनसे बात करो या कॉल आ गया है तो कॉल में बात करो ना, तो टाइम फिर नहीं पता चलता, चार से पाँच मिनट या दस मिनट भी आपके निकल जाते हैं। तो मैंने क्या किया, वो वाला मुझे अच्छा नहीं लग रहा था तो वो मैंने हटा दिया। और यहाँ पे ना जल्दी जल्दी से न्यूट्रल जेल रेडी किया ग्रीन वाला, और बस इसे ना अप्लाई कर दिया। तो फ्रेंड्स मैं कस्टमर को ना बिठा कर आई थी, मैंने उनसे बोला कि आप थोड़ा सा पाँच मिनट मुझे समय दे दो, मैं जल्दी जल्दी से कंप्लीट कर लूँगी, आप इसे घर ले जाकर सेट कर लेना। और दोस्तों आपको ये भी मैं बता दूं कि कस्टमर किस टाइम पे आए थे। जी हाँ, वो आए थे ढाई बजे, दोपहर का समय था, तब cake लेने आए थे। तो आप बताइए, थोड़ा तो हड़बड़ी बनता है ना, अगर शाम तक का मुझे समय मिल जाता तो मैं काफ़ी बढ़िया सा डेकोरेशन कर पाती, लेकिन हड़बड़ी में मुझे जो समझ आ रहा था फ्रेंड्स मैं वो करे पड़ी थी।
फिर मैंने जल्दी से कस्टमर को पैक करके दे दिया, उनको तो बहुत पसंद आया। अगर आपको पसंद आया तो लाइक करो। राधे राधे।